Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हो आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं HDFC bank के मनी बैक डेबिट कार्ड के बारे में, जहां हम डिस्कस करेंगे इस डेबिट कार्ड से रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में कि अगर आप इस डेबिट कार्ड को ले रहे हो तो यहां पे आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। बात करेंगे इसके फीस एंड चार्जेस के बारे में और हम बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। सो अगर आप इस डेबिट कार्ड को लेने का सोच रहे हो तो इस वीडियो को आप एंड तक देख लो, आपके जितने भी डाउट्स है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। और अगर आपको हमारी ये वीडियो काम की लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इस डेबिट कार्ड से रिलेटेड फीस एंड चार्जेस के बारे में। तो अगर आप इस डेबिट कार्ड को ले रहे हो तो यहाँ पे हर साल आपको देना पड़ेगा एनुअल फीस, जो कि है रुपीज टू हंड्रेड प्लस टैक्सेस। और वही अगर आपको अपने डेबिट कार्ड को कभी रिप्लेस कराना है या फिर री इशू कराना है तो इन that case भी यहाँ पे आपको लगेगा टू हंड्रेड रुपीज प्लस टैक्सेस। अब बात कर लेते हैं इस डेबिट कार्ड से रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिलने वाला है वन परसेंट का cashback on every hundred rupees spent on fuels, apparels, insurance, education and groceries. ठीक है, तो अगर आप इन जगहों पे जाके अपने डेबिट कार्ड का यूज करके पेमेंट करते हो तो for every hundred rupees spent यहाँ पे आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलने वाला है। मैक्सिमम एक मंथ में आप टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज तक का ही आप कैशबैक ले सकते हो। और यहाँ पे एक टर्म्स एंड कंडीशन भी इन्होंने यहाँ पे लगाई हुई है कि जो मिनिमम आपका जो ट्रांजैक्शन होना चाहिए वो कम से कम हंड्रेड रुपीज का होना चाहिए। अगर आपका ट्रांजैक्शन हंड्रेड रुपीज से कम है तो यहाँ पे आपको कोई कैशबैक नहीं मिलेगा। और अगर आप हंड्रेड रुपीज या उससे ज्यादा का ट्रांजैक्शन करते हो इन जगहों पे तो यहाँ पे आपको वन परसेंट का कैशबैक जो है वो मिल जाएगा। अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो वो है यहाँ पे welcome benefit. इसको अवेल करने के लिए आपको अपने डेबिट कार्ड से जो सबसे पहला ट्रांजैक्शन है ना वो कम से कम फाइव हंड्रेड रुपीज का करना पड़ेगा। अगर आप अपने डेबिट कार्ड से जो सबसे पहला ट्रांजैक्शन है वो फाइव हंड्रेड या उससे ज्यादा का कर लोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा welcome voucher, जो कि होगा categories like entertainment, dining etcetera. So अगर आप पहला ट्रांजैक्शन फाइव हंड्रेड या उससे ज्यादा कर लोगे तो यहाँ पे आप ये welcome benefit जो है वो ले सकते हो। अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलेगा फाइव परसेंट का कैशबैक। देखो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है, register for automatic bill payments on bill pay using HDFC bank debit card and receive five percent cashback for first twelve months of registration. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको सिंपली जाके बिलर्स को जो है वो ऑटो पे पे जाके रजिस्टर करना है। देखो आप मोबाइल के बिल्स वगैरह भरते ही हो, दूसरे इलेक्ट्रिसिटी बिल्स वगैरह सब कुछ आप पेमेंट करते ही हो, राइट। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली जाके उनको ऑटो पे में रजिस्टर कर देना है। एक बार आपने उसको ऑटो पे में रजिस्टर कर दिया और जितना भी पेमेंट आप उनको करते जाओगे उसका फाइव परसेंट जो कैशबैक है वो आपको मिलेगा। एक साल के अंदर जो मैक्सिमम कैशबैक आप ले सकते हो वो है यहाँ पे एटीन हंड्रेड रुपीज। तो यहाँ पे भी इन्होंने कैपिंग डाल दी है। अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे भी आप अर्न कर सकते हो फाइव परसेंट का कैशबैक अगर आप ट्रांजैक्शन करते हो अपने डेबिट कार्ड का through PayZapp and smart buy. तो अगर आप इन जगहों पे जाके अपने डेबिट कार्ड का यूज करके कुछ भी अगर आप ट्रांजैक्शन करोगे तो यहाँ पे भी आपको मिलने वाला है फाइव परसेंट का कैशबैक। कार्ड के अगले बेनिफिट की अभी हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है ईएमआई का फैसिलिटी। मान लो अगर आप कुछ परचेज वगैरह कर रहे हो जिसका प्राइस फाइव थाउजेंड या उससे ज्यादा है और आप नहीं चाहते हो कि पेमेंट हम एक बार में करें, आप चाहते हो कि पेमेंट को हम ईजी मंथली इंस्टॉलमेंट्स में करें, तो यहाँ पे इस डेबिट कार्ड में ये वाला ऑप्शन जो है वो आपके लिए अवेलेबल है।
लेकिन यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ना वो सबके लिए नहीं रहता है, ये डिपेंड करता है कस्टमर टू कस्टमर, और जो ईएमआई पे कन्वर्ट करने का जो अमाउंट होता है ना वो भी वेरी करता है कस्टमर टू कस्टमर। तो अगर आप जानना चाहते हो कि आपके डेबिट कार्ड में आपको ईएमआई का फैसिलिटी मिला हुआ है या नहीं, या फिर मिला भी हुआ है तो कितने तक के परचेजेस को आप ईएमआई में कन्वर्ट करा सकते हो, अगर आप ये जानना चाहते हो तो इससे रिलेटेड वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे बनी हुई है, लिंक मैं यहाँ पे ऊपर दे दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप जाके लिंक पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हो और आप अपने डेबिट कार्ड के जो ईएमआई का जो अवेलेबिलिटी है वो चेकआउट कर सकते हो। अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है हायर डेबिट कार्ड लिमिट्स, जहाँ पे अगर हम डेली डोमेस्टिक एटीएम विड्रॉल्स की बात करें तो हर दिन आप अपने एटीएम से पच्चीस हजार रुपए निकाल सकते हो। और वही अगर हम डोमेस्टिक शॉपिंग की बात करें तो यहाँ पे जो आपको अमाउंट मिलता है वो बहुत ही अच्छा खासा मिलता है, थ्री लाख रुपीज। तो यहाँ पे आप डेली अपने डेबिट कार्ड का यूज करके थ्री लाख रुपीज का शॉपिंग जो है वो कर सकते हो। और डोमेस्टिक विड्रॉल्स का जो अमाउंट है वो थोड़ा सा कम है मेरे को लगता है, लेकिन यहाँ पे जो डोमेस्टिक शॉपिंग है उसका जो अमाउंट है वो अच्छा खासा है, इससे ज्यादा क्या ही शॉपिंग करोगे। अगले बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो हमारा जो डेबिट कार्ड आता है वो आता है कॉन्टैक्टलेस पेमेंट टेक्नोलॉजी के साथ। आप कहीं भी अगर शॉपिंग करते हो तो वहां पे आपको क्या करना पड़ता है, आपको अपने डेबिट कार्ड को स्वैप मशीन में स्वैप करना पड़ता है, उसके बाद पिन डालना पड़ता है और उसके बाद ही आपका जो पेमेंट होता है वो सक्सेसफुल होता है, राइट। लेकिन यहाँ पे आपको जो डेबिट कार्ड दिया जाता है वो आता है कॉन्टैक्टलेस पेमेंट टेक्नोलॉजी के साथ, जहां पे अगर आप कुछ भी शॉपिंग करते हो ना तो आपको हर बार एटीएम का पिन वगैरह डालने की जरूरत नहीं है। आपका जो जो मशीन रहता है स्वैप मशीन, उसमें आपको अपने डेबिट कार्ड को सिंपली एक टैप करना है। जैसे ही आप टैप करोगे आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा, आपको कोई पिन वगैरह डालने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो ये टैप एंड पे वाला जो फीचर है ना उसमें भी एक लिमिटेशन इन्होंने डाली हुई है। मैक्सिमम आप फाइव थाउजेंड रुपीज तक के शॉपिंग को ही टैप एंड पे के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हो। और ये जो इन्होंने कैपिंग रखी हुई है वो आपके सेफ्टी के लिए ही रखी हुई है। सो अगर आपका ट्रांजेक्शन फाइव थाउजेंड के नीचे है तो बस एक टैप करो और आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। अगले बेनिफिट यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको बहुत सारे इंश्योरेंस रिलेटेड बेनिफिट्स भी मिलेंगे। जो सबसे पहला बेनिफिट है वो है यहाँ पे accelerated personal accident death cover up to rupees ten lakh. तो अगर इसके बारे में आपको डिटेल में जानना है तो यहाँ पे इन्होंने सारे टर्म्स एंड कंडीशन दिए हुए हैं, आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके ये सारी चीजों को पढ़ भी सकते हो। अगले इंश्योरेंस बेनिफिट की यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है fire and burglary protection of rupees two lakh. अगले इंश्योरेंस बेनिफिट की बात करें तो वो है यहाँ पे चेक्ड इन बैगेज इंश्योरेंस, जिसका वैल्यू है यहाँ पे टू लाख रुपीज। तो यहाँ पे आपको इंश्योरेंस से रिलेटेड भी बहुत सारे बेनिफिट्स यहाँ पे आपको मिल रहे हैं। हम लोग इंश्योरेंस वाले बेनिफिट्स को देख के सोचते हैं यार क्या ही हमारे काम आएंगे, लेकिन ट्रस्ट में अगर गलती से भी किसी भी ऐसे सिचुएशन में अगर हम फंसते हैं ना तो ये वाला जो बेनिफिट है ना ट्रस्ट मी सबसे ज्यादा हमारे लिए यही वाला बेनिफिशियल प्रूव होगा। तो फाइनली अब बात कर लेते हैं डेबिट कार्ड की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप इस डेबिट कार्ड को लेना चाहते हो तो यहाँ पे देखो इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है both residents and NRIs can apply. तो अगर आप रेसिडेंट हो इंडियन या फिर एनआरई भी हो तो अभी भी आप इस डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप इंडियन हो तो यहाँ पे आपके पास इन तीनों में से कोई भी एक अकाउंट होना चाहिए, चाहे वो सैलरी अकाउंट हो, सेविंग्स अकाउंट हो या फिर करंट अकाउंट हो।
तो अगर आप इन टर्म्स एंड कंडीशन को फुलफिल करते हो तो आप इस डेबिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो। सो लगभग लगभग सारी चीजें हमने इस डेबिट कार्ड से रिलेटेड कवर कर ली है। अगर अभी भी आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको वहां पर रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको इंस्टेंट रिप्लाई चाहिए तो आप मेरे को इंस्टाग्राम में मेरे को डायरेक्ट मैसेज भेज सकते हैं। इंस्टाग्राम का भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप दूसरे डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड के वीडियोस भी चेकआउट करने चाहते हैं तो हमारे चैनल में बहुत सारे बैंक्स के debit card and credit card के वीडियो ऑलरेडी बने हुए हैं। अगर आप उनको भी चेकआउट करना चाहते हो तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके उन बैंक्स के भी debit cards and credit cards के वीडियोस देख सकते हो। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके काम की रही होगी। वीडियो काम की रही हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye, जय हिंद।